Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम जनवरी फोर्थ वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs एक साथ कवर करने वाले हैं। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily current Affairs नहीं देख पाते हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने जनवरी फोर्थ वीक के Current Affairs कवर कर सकते हैं। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। छत्तीसगढ़ सरकार किस स्थान पर शहीद शिरोमणि गेंद सिंह की प्रतिमा स्थापित करेगी? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, राजनांदगांव। ये स्वतंत्रता आंदोलन में छत्तीसगढ़ से पहले बलिदानी थे। और जो आप इमेज देख रहे हैं ये हैं छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि छत्तीसगढ़ की सीएम है अनुसुईया उइके और कैपिटल है रायपुर। साथ ही अगर हम बात करें उन स्टेट्स की जिनमें 100 से अधिक अर्बन लोकल बॉडीज हैं तो छत्तीसगढ़ सबसे क्लीनेस्ट स्टेट है एज पर स्वच्छ सर्वेक्षण 2020। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि हसदेव रिवर या फिर हसदेव बैंगो डैम ये छत्तीसगढ़ में है और जो ये हसदेव रिवर है ये महानदी रिवर की लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है। साथ ही हसदेव अरण्य फॉरेस्ट, चित्रकूट फॉल्स जिसे नायग्रा फॉल्स ऑफ इंडिया भी कहते हैं, Tirathgarh falls, Kanger Ghati national falls park, Kailash caves, Kutumbsar caves, Achanakmar sanctuary and Udanti sanctuary ये सभी छत्तीसगढ़ में है और आपके स्टैटिक जीके के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही अगर छत्तीसगढ़ से जुड़े हाल ही के Current Affairs की बात करें तो छत्तीसगढ़ ने टेक फॉर ट्राइबल्स स्कीम को लॉन्च किया है। साथ ही छत्तीसगढ़ ने गोधन न्याय योजना इसको भी लॉन्च किया है ताकि रूरल इकोनॉमी को बूस्ट किया जा सके। साथ ही पीपीपी मॉडल के तहत भारत का पहला एथेनॉल प्लांट भी छत्तीसगढ़ में सेटअप किया जाएगा और छत्तीसगढ़ सीएम ने इंदिरा वन मिटान योजना को भी लॉन्च किया है। साथ ही आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि छत्तीसगढ़ सीएम ने हाल ही में फोर्टिफाइड राइस डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम को भी लॉन्च किया है। फ्रेंड जल्दी से ये देख लेते हैं कि फोर्टिफाइड राइस क्या होता है। देखिए जो नॉर्मल चावल होते हैं उनको पीस लिया जाता है और उनमें आयरन मिला दिया जाता है या फिर और न्यूट्रिएंट जो होते हैं उनको मिला दिया जाता है और फिर से अब जो चूरा बन गया है उसको फिर से चावल के रूप में बना दिया जाता है और उनको जो और जो नॉर्मल चावल हैं उनके साथ मिला दिया जा मिला दिया जाता है। तो इससे क्या होता है, जो चावल हैं उनका जो न्यूट्रिएंट क्वांटिटी है वो बढ़ जाती है। किस राज्य ने ज्योति कुमारी को नशा मुक्ति अभियान का Brand Ambassador बनाया है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, बिहार। देखिए लॉकडाउन के समय गुरुग्राम से दरभंगा तक 1200 किलोमीटर की दूरी साइकिल से पूरी करके इन्होंने अपने इंजर्ड फादर को यहाँ तक पहुंचाया था, दरभंगा तक। तो इनका काफ़ी चर्चा में भी रही है। साथ ही अगर बिहार की बात करें तो यहाँ के सीएम हैं नीतीश कुमार, यहाँ के गवर्नर हैं फागू चौहान और यहाँ की कैपिटल है पटना। साथ ही रेणु देवी और तारकिशोर प्रसाद यहाँ के डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं। बिहार से जुड़े Current Affairs की बात करें तो बिहार में जो बिहार का जो ग्लास ब्रिज है, पहला ग्लास ब्रिज राजगीर में इसको सेटअप किया जा रहा है। साथ ही फ्रेंड्स हाल ही में बिहार की पहली रामसर साइट बनी है खरबरताल।
और अगर हम बात करें तो हाल ही में यहाँ के सीएम नीतीश कुमार ने बिहार का फर्स्ट स्टेट बर्ड फेस्टिवल जिसका नाम है कलरव, इसको भी फ्रेंड्स उद्घाटन किया है नागी नकटी बर्ड सेंचुरी में। महानंदा वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। ये क्वेश्चन इसलिए लिया गया है क्योंकि महानंदा सेंचुरी का जो ये फर्स्ट बर्ड फेस्टिवल है ये बीस फरवरी से होने, बीस फरवरी से होने वाला है और इसलिए ये न्यूज़ में रहा है। अगर हम वेस्ट बंगाल से बात करें जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स की, तो यहाँ की सीएम है ममता बनर्जी और यहाँ के गवर्नर है जगदीप धनखड़ और कैपिटल है कोलकाता, ये आप सभी जानते हैं। देखिए जल्दी से वेस्ट बंगाल के बारे में इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। तो वर्ल्ड का largest mangrove forest Sundarban West Bengal में लोकेटेड है। Buxa tiger reserve, Gorumara national park, Neora valley national park, Jaldapara national park, Singalila national park, Sichal wildlife sanctuary, ये वेस्ट बंगाल में है। साथ ही कोलकाता जो है ये eastern railway, south eastern railway और कोलकाता मेट्रो इनका हेडक्वार्टर्स है। साथ ही कोलकाता मेट्रो जो है कंट्री की फर्स्ट अंडरग्राउंड रेलवे है। और दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। साथ ही नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कोलकाता में है और इके साथ, इसी के साथ बागडोगरा एयरपोर्ट और काजी नजरुल इस्लाम एयरपोर्ट ये भी वेस्ट बंगाल में है। साथ ही Haldia port, garden reach ship builders and engineers इसका हेडक्वार्टर्स भी कोलकाता में है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम्स में। साथ ही इंडियन म्यूजियम और आरबीआई म्यूजियम ये दोनों ही कोलकाता में स्थित हैं। पृथ्वी विज्ञान मंत्री हर्षवर्धन ने किस राज्य में डॉपलर मौसम रडार का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D Uttarakhand and Himachal Pradesh. तो ये क्या होगा, वेदर का फोरकास्ट के लिए ये सिस्टम अब यूज में लाया जाएगा। अगर हम हर्षवर्धन जी से बात करें, इन, इनकी अगर इनसे जुड़े फैक्ट्स की बात करें तो देखिए इनके पास तीन मिनिस्ट्रीज हैं। एक तो ministry of science and technology, ministry of health and family welfare और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस। साथ ही अगर इनसे जुड़े Current Affairs की बात करें तो हर्षवर्धन जी को हाल ही में गवी जो कि वैक्सीन अलायंस है इसके बोर्ड मेंबर के रूप में नॉमिनेट किया गया है। साथ ही इन्होंने इंडिया की पहली न्यूमोनिया वैक्सीन जिसका नाम है न्यूमोसिल इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही इन्होंने हाल ही में action agenda for an Atmanirbhar Bharat इसको भी रिलीज किया है, इस रिपोर्ट को रिलीज किया है। साथ ही इन्होंने हाल ही में जो ओशन डेटा मैनेजमेंट इसका एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम है डिजिटल ओशन। साथ ही इन्होंने हाल ही में CEPI centralised network lab इसका भी उद्घाटन किया है फरीदाबाद में। प्रसिद्ध शास्त्रीय संगीतकार उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस घराने से संबंधित थे? फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में कि ये किस घराने से संबंधित थे, तो आंसर होगा ऑप्शन डी रामपुर सहसवान घराना। और अगर हम इनकी बात करें उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान की, तो पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण तीनों सम्मान से इन्हें सम्मानित किया गया था और इन्हें संगीत नाटक कला अकेडमी अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है।
नरेंद्र चंचल, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे लोकप्रिय क्या थे? तो फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं कि ये भजन सिंगर थे। केंद्रीय पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और इस्पात मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने किस स्थान पर शेल एनर्जी इंडिया के पहले लघु स्तरीय एलएनजी आपूर्ति अवसंरचना का उद्घाटन किया है, यानी first small scale LNG supply infrastructure of Shell Energy India? तो ये क्या है फ्रेंड्स, हजीरा, जो कि गुजरात में है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि धर्मेंद्र प्रधान ने हाल ही में देश का आठवां oil and gas production plant ये भी लॉन्च किया है वेस्ट बंगाल में। साथ ही इन्होंने ऑयल इंडिया लिमिटेड का जो एक सेस्मिक सर्वे कैंपेन है इसको भी इनोग्रेट किया है। साथ ही धर्मेंद्र प्रधान ने देश का सौवा M N G L C N G station इसको भी पुणे में लॉन्च किया है और इन्होंने हाल ही में माइग्रेंट वर्कर सेल इसको सूरत में इनोग्रेट किया है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर अमेरिकी क्षेत्र पर केंद्रित इंडिया सबकॉन्ट्रैक्टिंग एक्सपो 2021 ये कब आयोजित की जाएगी? फ्रेंड जो यहाँ पर उपमहाद्वीप है इसको आप ना पढ़ें, इसको आप इंग्लिश में ही पढ़ें, इंडिया सबकॉन्ट्रैक्टिंग एक्सपो 2021, ये उपमहाद्वीप नहीं है, ठीक है। तो इस ये आयोजित की जाएगी 16 से 19 फरवरी के बीच, इंडिया सबकॉन्ट्रैक्टिंग एक्सपो 2021। किस मंत्रालय ने ग्रीन और क्लीन एनर्जी पर जागरूकता पैदा करने के लिए सक्षम अभियान शुरू किया है? तो ये अभियान शुरू किया है ministry of petroleum and natural gas द्वारा और पेट्रोलियम कंजर्वेशन रीच रिसर्च एसोसिएशन यानी पीसीआरए इसके तहत ये शुरुआत की गई है। Art and capital passport index 2021 में भारत की क्या रैंक है? तो इसमें भारत की रैंक है सिक्सटी फर्स्ट यानी इकसठवीं रैंक है और इस इंडेक्स को जर्मनी ने टॉप किया है। साथ ही दूसरे नंबर पर रहे हैं स्वीडन, फिनलैंड एंड स्पेन। साथ ही भारत के साथ और भी कंट्रीज इकसठवें नंबर पर रही हैं जैसे फिलीपींस, भूटान, बेनिन, गैबॉन और अल्जीरिया। कौन सी कंपनी 2021 की पहली यूनिकॉर्न बनी है? तो फ्रेंड्स ये बनी है डिजिट, आपको पता होगा ये इंश्योरेंस कंपनी है। देखिए यूनिकॉर्न का मतलब क्या होता है, जब भी कोई कंपनी वन बिलियन यूएस डॉलर की जो वैल्यूएशन है उसको क्रॉस कर जाता है तो वो कंपनी कहलाती है यूनिकॉर्न। और अगर हम डिजिट की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है और इसने हाल ही में 1.9 बिलियन यूएस डॉलर की वैल्यूएशन प्राप्त कर ली है। और डिजिट के जो फाउंडर चेयरमैन है इनका नाम है Kamesh Goyal. Garden Reach Ship Builders and Engineers यानी जीआरएसई लिमिटेड ने किस देश के साथ समुद्री जहाज के निर्माण के लिए 12.7 मिलियन अमेरिकी डॉलर के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं फ्रेंड्स गयाना के साथ। अगर बात करें गयाना की तो इसकी कैपिटल है जॉर्ज टाउन। देखिए क्योंकि कैपिटल जॉर्ज टाउन है तो इसलिए मैंने सोचा कि आपको साथ में भी बता दूं कि सियरा लियोन इसकी कैपिटल है फ्री टाउन। तो दोनों टाउन टाउन है, यहाँ से आप इसको इजीली लर्न कर सकते हैं। साथ ही जो जीआरएससी का हेडक्वार्टर्स है ये कोलकाता में, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया है।
देखिए आप जल्दी से इस मैप को देखिए और गयाना देखिए, सबसे टॉप में देखिए आप, गयाना आपको दिख रहा होगा वेनेजुएला और सूरीनाम के बीच में। तो देखिए कभी-कभी यहाँ से साउथ, ये है साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट है ये, तो यहाँ से क्वेश्चन ये बनता है कि जो साउथ अमेरिका है यहाँ पर कौन सी कंट्रीज जो है लैंडलॉक कंट्रीज हैं, तो इनमें याद रखना बोलीविया और पैराग्वे, जो कि आप देख भी पा रहे होंगे मिडिल में, तो ये लैंडलॉक कंट्रीज हैं। ये केवल दो ही कंट्रीज हैं जो इस महाद्वीप में लैंडलॉक्ड हैं, यानी जो वाटर बॉडी से कनेक्ट नहीं है, बोलीविया एंड पैराग्वे। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में फियाट क्रिसलर ऑटोमोबाइल्स ने किस शहर में पहला ग्लोबल डिजिटल हब स्थापित करने के लिए विप्रो के साथ भागीदारी की है? तो फ्रेंड्स हैदराबाद में बनने जा रहा है ये पहला ग्लोबल डिजिटल हब। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार दिसंबर 2020 में भारत की खुदरा मुद्रा स्फीति घटकर कितने प्रतिशत हुई है, यानी रिटेल इन्फ्लेशन कितने प्रतिशत डिक्लाइन हुई है? तो ये हुई है फ्रेंड्स 4.59 प्रतिशत। साथ ही आपको ये भी याद रखना चाहिए कि जो आईआईपी है यानी इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, ये 1.9% हुआ है नवंबर में। इस तरह के आंकड़े आपके एग्जाम में पूछ ले जाते हैं। और अगर हम इसकी बात करें रिटेल इन्फ्लेशन की, तो नवंबर में ये six point nine percent, nine three percent थी। तो क्वेश्चन आपका नवंबर का भी पूछा जा सकता है और दिसंबर का भी पूछा जा सकता है। और आप ये भी याद रखना कि जो रिटेल इन्फ्लेशन है ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेस पर कैलकुलेट की जाती है और आरबीआई जो अपने की पॉलिसी रेट्स है वो भी इसी के बेस पर अपने तय करता है, रिटेल इन्फ्लेशन के बेस पर। एपीजे एम नजेमा मराईकियार द्वारा लिखी गई पुस्तक अब्दुल कलाम निनाइवुगलुकु मराना मिलई इमोर्टल मेमोरीज का किसने अनावरण किया? तो ये किया हमारे वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने। और आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि जो एपीजे अब्दुल कलाम जी रहे हैं इन्हें उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय सम्मान कनाडा साहित्य गौरव से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी को। और साथ ही के अगर इनसे हम जुड़े कुछ अवार्ड्स की बात करें तो इन्हें हाल ही में वतन शिखर सम्मान से भी सम्मानित किया गया है। साथ ही इन्हें इंटरनेशनल वातायन अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। Unscripted conversation on life and cinema पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं विधु विनोद चोपड़ा, जो कि आपको पता होगा कि फिल्म डायरेक्टर हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में नए फोर लेन थलतेज सिलाज रंचारदा रेलवे ओवरब्रिज का उद्घाटन किया? तो ये किया है फ्रेंड्स गुजरात के अहमदाबाद शहर में। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि अमित शाह ने हाल ही में मणिपुर में थोबल डैम इसको भी इनॉग्रेट किया है। साथ ही अमित शाह ने हाल ही में सीआरपीएफ की रैपिड एक्शन फोर्स कैंपस को भी कर्नाटका में लॉन्च किया है।
घर घर रोजगार ते कारोबार मिशन किस राज्य से संबंधित है? तो फ्रेंड्स ये मिशन पंजाब राज्य से संबंधित है। ये मिशन ये मिशन इसलिए चर्चा में है क्योंकि इस मिशन के तहत पंजाब सरकार ने बहत्तर सौ उन्नीस फेयर प्राइस शॉप्स यानी जो सस्ते गल्ले की दुकानें होती हैं उनका अलॉटमेंट किया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह और यहाँ के गवर्नर हैं वीपी सिंह बदनौर। पंजाब से जुड़े Current Affairs की बात करें तो पंजाब गवर्नमेंट ने हाल ही में आई रखवाली ऐप इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही पंजाब गवर्नमेंट ने पीआर इनसाइट मोबाइल ऐप को भी लॉन्च किया है। साथ ही पंजाब गवर्नमेंट ने हाल ही में डिजी नेस्ट इसको भी लॉन्च किया है, इस मोबाइल ऐप को भी लॉन्च किया है। ये सभी हमने अपने प्रीवियस सेशंस में कवर किए हुए हैं, यहाँ पर आपके रिवीजन पर्पस के लिए बताए जा रहे हैं। किस मंत्रालय ने लौह अयस्क नीति 2021 को मंजूरी दी है, यानी आयरन और पॉलिसी 2021? तो ये मंजूरी दी है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने और इसको 10 फरवरी 2021 से लागू भी किया जाएगा। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ये है पीयूष गोयल और इनके पास तीन मिनिस्ट्रीज हैं, ministry of consumer affairs, food and public distribution, दूसरी है ministry of commerce and industry और तीसरी है ministry of railways. Yoweri Museveni ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में छठा कार्यकाल जीता है? तो फ्रेंड्स ये बने हैं युगांडा के प्रेसिडेंट सिक्स्थ टाइम। युगांडा की बात करें तो यहाँ की कैपिटल है कंपाला और यहाँ की जो करेंसी है ये है युगांडाई शिलिंग। भारतीय रेलवे ने हावड़ा कालका मेल का नाम बदलकर क्या किया है? तो फ्रेंड्स हावड़ा कालका मेल का नाम बदलकर अब कर दिया गया है नेताजी एक्सप्रेस। सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पर ये अब नाम दिया गया है। आपको ये भी जानना चाहिए कि नेताजी का जो जन्म है ये 23 जनवरी अट्ठारह सौ सत्तानवे को हुआ था और 23 जनवरी को भारत सरकार पराक्रम दिवस मनाने जा रही है और हर साल अब पराक्रम दिवस के रूप में 23 जनवरी को मनाया जाएगा। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि भारत अब एक साल तक अपना जो नेताजी का जो वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी है ये मनाने जा रहा है, क्योंकि हम इनके एक सौ पच्चीसवें जन्म जन्म वर्ष में अब एंटर कर चुके हैं। भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायु और अंतरिक्ष सेना ने किस स्थान पर एक द्विपक्षीय वायु अभ्यास एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट 21 आयोजित किया? तो ये आयोजन हुआ है राजस्थान के जोधपुर एयरबेस पर। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि एक्सरसाइज शक्ति और एक्सरसाइज वरुण ये फ्रेंड्स भारत फ्रांस के साथ करता है। निम्नलिखित में से कौन डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर यानी प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के माध्यम से बिजली सब्सिडी देने वाला पहला राज्य बन गया है? तो ये बन गया है फ्रेंड्स मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के बारे में जल्दी से क्विक फैक्ट जान लेते हैं जो कि आपकी स्टैटिक जीके के लिए काफी जरूरी है। मध्य प्रदेश के सीएम है शिवराज सिंह चौहान, यहाँ की गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, कैपिटल है भोपाल। अगर हम एरिया वाइज बात करें या मतलब साइज में अगर बात करें तो मध्य प्रदेश जो है सेकंड लार्जेस्ट स्टेट है। बैंक नोट प्रेस ये मध्य प्रदेश के देवास में है। न्यूज़ प्रिंट फैक्ट्री ये नेपानगर में है। कई बार रेलवे और एसएससी के एग्जाम में पूछा गया है कि नेपानगर किस चीज के लिए फेमस है, तो आंसर होगा news print factory. Bhagoria tribal festival, Tansen music festival का वेन्यू पूछा जाता है तो ग्वालियर में मनाया जाता है ये। कालिदास समारोह ये उज्जैन में मनाया जाता है। Narmada festival Kanha, Kuno, Bandhavgarh national park, Dhuandhar fall, Maheshwar, Omkareshwar, Ujjain, Chitrakoot and Amarkantak, ये सभी मध्य प्रदेश में है। साथ ही Khajuraho temples, Udayagiri caves, Bhimbetka rock shelters and Pachmarhi hill station, ये भी मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश से जुड़े Current Affairs की बात करें तो मध्य प्रदेश ने हाल ही में एक जिला एक शिल्प इस कैंपेन को लॉन्च किया है। साथ ही टॉप पेरेंट ऐप स्टूडेंट्स के लिए लॉन्च की गई है और इन्होंने धर्म स्वतंत्र रिलीजियस फ्रीडम बिल 2020 इसको अप्रूव किया है। साथ ही एक मास्क अनेक जिंदगी कैंपेन भी मध्य प्रदेश द्वारा लॉन्च किया गया है। साथ ही रोजगार सेतु स्कीम ये स्किल्ड वर्कर्स के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने लॉन्च की है। साथ ही फ्रेंड्स आपको मालूम होगा कि मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट बोला जाता है, तो अब इस आप इसको लेपर्ड स्टेट भी बोल सकते हैं, क्योंकि जो हाल ही में 2018 की जो लेपर्ड सेंसस के जो आंकड़े हाल ही में रिलीज किए गए हैं तो उनके हिसाब से सबसे ज़्यादा लेपर्ड भारत में मध्य प्रदेश राज्य में है, टोटल 3421। और अगर पूरे भारत में बात करें तो बारह हज़ार आठ सौ बावन लेपर्ड पूरे भारत में है। और इससे पहले ये जो आंकड़े आए थे 2015 की सेंसस के आए थे, ये 2018 वाली सेंसस के आंकड़े हैं। साथ ही आपको ये मालूम होना चाहिए कि फर्स्ट स्नो लेपर्ड सेंसस ये उत्तराखंड से शुरू हो चुकी है। साथ ही फ्रेंड्स मध्य प्रदेश ने गंदगी भारत छोड़ो कैंपेन को भी लॉन्च किया है। और मध्य प्रदेश का बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व ये पहला टाइगर रिजर्व बन गया है जहां पर hot air balloon safari launch की गई है। साथ ही ये सभी टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में है, कान्हा, पेंच, पाना, पन्ना, बांधवगढ़, सतपुड़ा और संजय टाइगर रिजर्व। साथ ही मध्य प्रदेश ने हाल ही में लॉन्च पैड स्कीम इसको भी लॉन्च किया है। किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने अपना पहला ऑनलाइन युवा रेडियो स्टेशन रेडियो हिल्स यंगिस्तान का दिल लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश ने। और आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये आप इमेज देख रहे हैं ये यहाँ के सीएम है जयराम ठाकुर, यहाँ के गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय और यहाँ की कैपिटल है शिमला। मध्य प्रदेश में आपको ये भी जानना चाहिए कि यहाँ पर ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क और पिन वैली नेशनल पार्क है और यहाँ का जो स्टेट एनिमल है ये है स्नो लेपर्ड। अगर हम हिमाचल प्रदेश से जुड़े Current Affairs की बात करें तो इन्होंने हाल ही में हिम सुरक्षा अभियान इसको लॉन्च किया है ताकि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बारे में लोगों को जागरूक किया जा सके। साथ ही पंचवटी योजना भी इन्होंने लॉन्च की है। साथ ही निगाह इस प्रोग्राम को भी लॉन्च किया है, ये भी लोगों को जागरूक करने से रिलेटेड है। साथ ही वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट हाईवे टनल ये भी हिमाचल प्रदेश में हाल ही में उद्घाटन किया गया है, इसका नाम है अटल टनल और इसको बीआरओ ने बनाया यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने, और इसकी टोटल लेंथ है 9.02 किलोमीटर्स। साथ ही मध्य प्रदेश में, साथ ही हिमाचल प्रदेश में हाल ही में अटल बिहारी वाजपेयी जी का एक 18 फीट स्टैचू भी अनावरण किया गया है शिमला में। कैरोलिना मैरीन और विक्टर एक्सेलसेन जिन्होंने हाल ही में थाईलैंड ओपन जीता है, किस खेल से संबंधित हैं? तो फ्रेंड्स ये बैडमिंटन खेल से संबंधित हैं और दोनों ने अपने अपने वर्ग में सिंगल्स टाइटल जीता है।
आयुष मंत्रालय का प्रभार अस्थायी रूप से किसे सौंपा गया है? तो आयुष मंत्रालय ये सौंपा गया है किरण रिजिजू को, जो कि youth affairs and sports minister हैं। इनको ये इसलिए सौंपा गया है क्योंकि अभी तक जो इस मिनिस्ट्री के जो मिनिस्टर हैं श्रीपद येशो नाइक, इनका हाल ही में एक्सीडेंट हो गया है, जिसमें इनकी जो वाइफ हैं उनका भी निधन हो गया है और ये गंभीर रूप से घायल हैं और इनका ट्रीटमेंट चल रहा है हॉस्पिटल में। किस राज्य ने बागवानी विकास मिशन, बागायत विकास मिशन भी कह सकते हैं, इसकी घोषणा की है? तो फ्रेंड्स ये की है गुजरात राज्य ने। और गुजरात के सीएम है विजय रूपानी, यहाँ के गवर्नर है आचार्य देवव्रत और कैपिटल है यहाँ की गांधीनगर। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये मिशन है बागवानी विकास मिशन, इसमें जो गुजरात गवर्नमेंट है, ये जो भी गवर्नमेंट की वेस्ट लैंड है उसको 30 साल की लीज के लिए फार्मिंग के लिए देगी। गुजरात से जुड़े Current Affairs की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर किसान सूर्योदय योजना इसको लॉन्च किया है फार्मर्स के लिए। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गिरनार रोपवे इसको भी लॉन्च किया है। और यहाँ पर एक मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना जो कि फार्मर्स को क्रॉप लॉस के बदले जो उनको कंपेंसेशन देने के लिए है, इसको भी लॉन्च किया गया है। साथ ही मुख्यमंत्री महिला कल्याण स्कीम ये भी गुजरात से रिलेटेड है। और फ्रेंड्स गुजरात गवर्नमेंट ने हाल ही में जो है अमरेली डिस्ट्रिक्ट से एक बगसरा प्रांत भी बनाया है। साथ ही गुजरात गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया है कि ये ड्रैगन फ्रूट का नाम अब कमलम कर देंगे। माता प्रसाद जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस राज्य के पूर्व राज्यपाल थे? तो माता प्रसाद जो है ये अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। ग्लोबल फायर पावर की वार्षिक रक्षा समीक्षा में भारत की रैंक क्या है? What is India's rank in the global fire power annual defence review? तो इसमें भारत की रैंक है फोर्थ। तो इसमें कंट्रीज को उनके offensive and defensive military campaign के हिसाब से रैंक किया गया है और इसमें पहले नंबर पर है यूएसए, दूसरे नंबर पर है रशिया, तीसरे नंबर पर है चाइना। तो इसमें यूएसए के बारे में जैसे बताया गया है कि इसके पास 904 अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं, 11 एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं और अड़सठ सबमरीन्स हैं। तो इसी तरह से कंट्रीज को रैंक किया गया है। हाल ही में ऑपरेशन सर्द हवा किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया गया है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ के द्वारा। इस ऑपरेशन का मकसद भारत का जो वेस्टर्न बॉर्डर है जैसलमेर से लगा हुआ, उसमें सुरक्षा बढ़ाना है। साथ ही आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि समर सीजन में बीएसएफ गर्म हवा इस नाम से ऑपरेशन चलाती है और विंटर सीजन में सर्द हवा इस नाम से ऑपरेशन चलाती है। बीएसएफ का हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है और इसका मोटो है ड्यूटी अनटू डेथ यानी जीवन प्रयत्न कर्तव्य, और इसके डायरेक्टर जनरल हैं राकेश अस्थाना। आसियान में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
तो ये किया गया है जयंत एन खोबरगड़े को। साथ ही आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि जो आसियान है ये 8 अगस्त 1967 को बैंकॉक में पांच कंट्रीज द्वारा एक मीटिंग हुई, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड के बीच। तो इन सभी ने मिलकर आसियान जो डिक्लेरेशन है इसको पारित किया और इसी के तहत इसका स्थापना की गई। साथ ही इसमें अगर मेंबर स्टेट्स के देखें तो Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम इसके मेंबर स्टेट्स हैं। साथ ही फ्रेंड्स इसी तरह की अगर एक और हम अपॉइंटमेंट देखें तो यूनेस्को जिसका हेडक्वार्टर्स पेरिस में है, तो भारत ने यूनेस्को में अपने जो हाल अपने जो नेक्स्ट परमानेंट एम्बेसडर नियुक्त किए हैं, इनका नाम है विशाल वी शर्मा। ये हाल ही की अपॉइंटमेंट है, इसलिए आप इसको नोट डाउन जरूर कर लीजिए। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस और राष्ट्रीय बालिका दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो ये दोनों ही दिवस मनाए जाते हैं 24 जनवरी को। और इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन इसका थीम रहा है recover and revitalise education for the COVID nineteen generation. और नेशनल गर्ल चाइल्ड डे इसका जो थीम रहा है ये रहा है raising awareness on the issue of declining child sex ratio. राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर सृष्टि गोस्वामी को एक दिन के लिए किस राज्य का मुख्यमंत्री बनाया गया है? तो फ्रेंड्स ये बनाया गया उत्तराखंड में। सृष्टि गोस्वामी जो है ये हरिद्वार से बिलोंग करती हैं और उत्तराखंड के सीएम हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत। यहाँ के गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य और यहाँ की जो विंटर कैपिटल है यह है देहरादून और समर कैपिटल है गैरसैंण। किस संगठन ने द ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2021 जारी की है? तो ये रिपोर्ट जारी की है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने, WEF जिसको बोलते हैं, और इसका हेडक्वार्टर्स कोलोग्नी इन स्विट्जरलैंड में है। और फ्रेंड्स क्लाउस स्वाब द्वारा इसको फाउंड किया गया था, इसके फाउंडर हैं क्लाउस स्वाब। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है आपके पीसीएस में भी और एसएससी में भी। साथ ही देखिए अब जो वर्ल्ड इकोनॉमिक इकोनॉमिक फोरम है ये कौन-कौन सी रिपोर्ट जारी करता है ये भी हम देख लेते हैं। ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट, साथ ही ग्लोबल जेंडर रिपोर्ट भी यही जारी करता है और ग्लोबल इनेबलिंग ट्रेड रिपोर्ट भी यही जारी करता है। साथ ही global travel and tourism report भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी की जाती है। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने हाल ही में आकाशगंगाओं के विशाल समूह की एक छवि यानी इमेज को साझा किया है जिसे एबेल 370 कहा जाता है? तो ये किया है फ्रेंड्स नासा ने। और आपको ये भी बता दें कि ये जो क्लस्टर पाया गया है तो इसकी अर्थ से जो दूरी है वो 4.9 बिलियन लाइट ईयर्स है और वन लाइट ईयर में 9.461 इंटू टेन की पावर 12 किलोमीटर होता है। राष्ट्रीय पर्यटन दिवस और राष्ट्रीय मतदाता दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये दोनों ही दिवस मनाए जाते हैं 25 जनवरी को। और नेशनल वोटर्स डे का थीम रहा है making our voters empowered, vigilant, safe and informed.
निम्नलिखित में से किसने मैस्करेड 2021 के सातवें संस्करण का आयोजन किया? तो ये आयोजन किया है फिक्की ने। तो इसके तहत ये जो कैंपेन है इसमें स्मगल्ड एंड काउंटरफिट ट्रेड यानी तस्करी और फर्जी व्यापार के अगेंस्ट ये मूवमेंट चलाया गया है। फिक्की यानी federation of Indian chambers of commerce and industry, इसकी स्थापना 1927 में की गई थी। ये, ये क्वेश्चन बैंक में कई बार पूछा जा चुका है इसकी स्थापना को लेकर। साथ ही इसके जो प्रेसिडेंट हैं ये हैं उदय शंकर। किस बैंक ने कई स्वास्थ्य और कल्याण लाभों के साथ एक क्रेडिट कार्ड औरा लॉन्च किया है? यानी इसमें कई सारे हेल्थ एंड वेलनेस बेनिफिट्स इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू दिए जाएंगे। तो इसको लॉन्च किया है एक्सिस बैंक ने। यानी अगर आप कोई हेल्थ प्रोडक्ट लेते हैं और इसके थ्रू पेमेंट उसकी करते हैं तो उसमें आपको कई तरह के डिस्काउंट वगैरह प्रोवाइड कराए जाते हैं। एक्सिस बैंक से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो एक्सिस बैंक और रूपी और रूपीफाई ने हाल ही में एक बिजनेस क्रेडिट कार्ड MSMEs के लिए भी लॉन्च किया है। साथ ही एक्सिस बैंक और विस्तारा ने मिलकर एक को ब्रांडेड फॉरेक्स कार्ड भी लॉन्च किया है। साथ ही एक्सिस बैंक ने हाल ही में गूगल पे एंड वीज़ा के साथ मिलकर एस क्रेडिट कार्ड इसको भी लॉन्च किया। साथ ही एक्सिस बैंक ने एक कैंपेन भी हाल ही में चलाया था, दिल से ओपन सेलिब्रेशंस। साथ ही एक्सिस बैंक ने बेयर का जो बेटर लाइफ फार्मिंग इनिशिएटिव है इसके साथ भी इन्होंने सहयोग किया है। तो ये सभी Current Affairs आपके लिए इंपॉर्टेंट है और एक्सिस बैंक से ये जुड़े हुए हैं। साथ ही एक्सिस बैंक इसके मैने, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ हैं अमिताभ चौधरी। पाकिस्तान ने हाल ही में कहा है कि उसने किस परमाणु सक्षम सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? Pakistan recently said it has successfully test fired which nuclear capable surface to surface ballistic missile. तो आंसर होगा शाहीन थ्री। पाकिस्तान की बात करें तो यहाँ के प्रधानमंत्री हैं इमरान खान, यहाँ के प्रेसिडेंट हैं आरिफ अलवी और यहाँ की कैपिटल है इस्लामाबाद। इंडियन एग्रीकल्चर टुवर्ड्स 2030 पर राष्ट्रीय संवाद किसके द्वारा आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया है फाओ, नीति आयोग और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर द्वारा। फाओ यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। साथ ही इसको जो इनॉग्रेट किया है ये किया है वेंकैया नायडू, जो कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं। किस टीम को हराकर जुवेंटस ने इटालियन सुपर कप जीता है? तो इन्होंने हराया है नेपोली को। और ये बात हो रही है फुटबॉल से जुड़ा हुआ ये टूर्नामेंट है इटालियन सुपर कप। साथ ही आपको ये भी बता दें कि जुवेंटस ये जो है इटली का एक फुटबॉल क्लब है और जो रोनाल्डो है ये इसी के लिए खेलते हैं। रिसर्च सेंटर इमारत जिसने हाल ही में स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन सौ को डिजाइन एंड डेवलप किया है, ये किस शहर में स्थित है? तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए दो तीन क्वेश्चन आपके बन जाते हैं, पहले इसका आंसर जान लेते हैं। तो रिसर्च सेंटर इमारत ये डीआरडीओ की एक लैब है और ये तेलंगाना के हैदराबाद में लोकेटेड है। देखिए एक क्वेश्चन तो ये हो गया, दूसरा ये हो गया है कि किसने लॉन्च किया स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन को, किसने लॉन्च किया, तो डीआरडीओ ने किया है। साथ ही ये भी पूछा जा सकता है आपको एस ए ए डब्ल्यू दिया जा सकता है और उसमें पूछा जा सकता है कि जो डब्ल्यू है या फिर जो सेकंड वाला ए है इसका मतलब क्या है या एस का मतलब क्या है, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। या ये पूछ लिया जाता है जो स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन है इसको किसने डेवलप किया है, तो ये तो हमने आपको बता दिया रिसर्च सेंटर इमारत ने डेवलप किया है, ठीक है। अच्छा, और जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये बनेगा कि इसको किस एयरक्राफ्ट के थ्रू इसको टेस्ट किया गया है वेपन को, तो उसमें आंसर होगा हॉक आई एयरक्राफ्ट, ठीक है। और जो ये वेपन है इसकी रेंज है हंड्रेड किलोमीटर और उड़ीसा कोस्ट से इसको लॉन्च किया गया है, इसको टेस्ट किया गया है। और it was fired from an Indian Hawk M K one thirty two trainer aircraft. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। विदेशी मूल उपकरण पर निर्भरता कम करने के उद्देश्य से भारतीय सेना ने निम्नलिखित में से किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो फ्रेंड्स ये किए हैं एस I D M के साथ, यानी society of Indian defence manufacturers के साथ। लॉन्ग ऑप्स परियोजना किन देशों के बीच एक सहभागिता है, यानी कोलेबोरेशन है? तो फ्रेंड्स ये है जापान और यूनाइटेड किंगडम के बीच। देखिए जो लॉन्ग ऑप्स परियोजना यूके और जापान के बीच एक सहयोग है और इस ऑपरेशन के तहत जापान और यूनाइटेड किंगडम के वैज्ञानिक फुकुशिमा जैसी पुरानी परमाणु सुविधाओं को नष्ट करने के लिए एक नई और सुरक्षित तकनीक विकसित करेंगे, जो कि सुनामी और भूकंप से गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त हो गए थे, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर कहा गया है कि United Kingdom and Japan have come together to develop new safer technologies to dismantle old nuclear facilities like the Fukushima reactors which were severely damaged by an earthquake and tsunami in March 2011। और फ्रेंड्स साथ ही आपको ये भी बता दें कि ये जो है ये 12 मिलियन यूरो का एक प्रोजेक्ट है, यानी 120 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है। और इसमें जो है एक लंबी, इसमें लंबी आर्म्स वाले रोबोट्स यूज किए गए हैं, इसलिए इसका नाम दिया गया है लॉन्ग ऑप्स। तो जिससे जो मनुष्य हैं वो इन इन सभी में के हैजार्ड में, इनके चपेट में ना आ सकें, इसलिए यहाँ पर रोबोट का सहारा लिया जाएगा। किस मंत्रालय और डीआरडीओ ने स्थायी भू खतरे प्रबंधन पर तकनीकी आदान प्रदान के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं friends ministry of road transport and highways ने। और इसमें जो मंत्री रिस्पॉन्सिबल हैं ये हैं नितिन गडकरी, ये यूनियन मिनिस्टर हैं। ओवर स्टेपिंग के बिना हंड्रेड टेस्ट खेलने वाले पहले गेंदबाज कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स ये बने हैं नाथन लियोन, जो कि ऑस्ट्रेलिया के बॉलर हैं। तो हाल ही में आपको पता होगा कि बॉर्डर गावस्कर सीरीज अभी संपन्न हुई है, जिसे कि भारत ने जीता है। तो उसी में इन्होंने अपना हंड्रेड टेस्ट मैच खेला है और ये अब तक पच्चीस हज़ार छः सौ नब्बे बॉल्स डाल चुके हैं और इन्होंने बिना ओवर स्टेपिंग के अपने हंड्रेड टेस्ट खेले हैं। तो ये काफ़ी बड़ा कीर्तिमान है इनके लिए। 2021 में कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी बत्तीस। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार को national child award for exceptional achievement के नाम से भी जाना जाता था। ये 18 साल से कम आयु के बच्चों को दिया जाता है और हर साल रिपब्लिक डे पर इन पुरस्कारों का वितरण किया जाता है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि सबसे पहले ये अवार्ड्स उन्नीस सौ छियानवे में दिए गए थे।
निम्नलिखित में से किसकी एक नई प्रजाति पश्चिम अफ्रीका के निम्बा पर्वत में पाई गई है? तो ये पाई गई है फ्रेंड्स बैट की, यानी चमगादड़ की, और इसका नाम है मायोटिस निम्बोन्सिस और ऑरेंज एंड ब्लैक रंग की ये स्पीसीज है। तो निम्बा माउंटेन आपको याद रखना है कि ये अफ्रीका में है। निम्नलिखित में से किसने एकल रॉकेट पर यानी सिंगल रॉकेट पर एक उपग्रह लॉन्च किए हैं और इसरो द्वारा 2017 में लॉन्च किए गए 104 उपग्रह का रिकॉर्ड तोड़ दिया है? तो फ्रेंड्स आंसर होगा इसका option A space X. Space X जो है ये एलोन मस्क की एक स्पेस स्टार्टअप है, इनके द्वारा ये को फाउंडेड की गई थी। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इस मिशन का नाम रहा है ट्रांसपोर्टर वन मिशन और इसको फाल्कन नाइन रॉकेट से लॉन्च किया गया है और लॉन्चिंग स्टेशन रहा Cape Canaveral Space Force Station जो कि फ्लोरिडा में है। साथ ही फ्रेंड्स स्पेस एक्स का एक मिशन है small sat ride share programme mission. तो आपके एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये किस स्पेस स्टार्टअप से जुड़ा हुआ है। तो इस मिशन का मकसद ये है कि जो स्मॉल सैटेलाइट कंपनीज होती हैं वे काफ़ी कम खर्चे में स्पेस में अपने मिशन को लॉन्च कर सकें, तो उसमें स्पेस एक्स इनकी सहायता करता है। नाकुला, जहां भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच मामूली झड़प हुई, किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में स्थित है? तो फ्रेंड्स नाकुला स्थित है सिक्किम में और टाइम्स ऑफ इंडिया ने इसको इस तरह से कवर किया है, Indian Chinese soldiers injured in physical brawl near Naku La in Sikkim. तो जो आप ये वर्ड देख रहे हैं ना ब्रॉल, तो इसका मतलब होता है झड़प, शोर शराबे वाली फाइट जो कि वायलेंट हो जाए तो उसको बोलते हैं ब्रॉल। तो इस तरह से आप वोकेबलरी भी अपना इंक्रीज किया कीजिए जब आप कोई न्यूज़ पढ़ते हैं। साथ ही सिक्किम की बात करें तो यहाँ की कैपिटल है गैंगटॉक और सीएम है यहाँ के प्रेम सिंह तमांग और गवर्नर है गंगा प्रसाद। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि पैक्योंग एयरपोर्ट ये सिक्किम में है और कई बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। साथ ही एनएचपीसी ने हाल ही में यहाँ पर एक प्रोजेक्ट है रंगित फोर प्रोजेक्ट, इसका अधिग्रहण कर लिया है। जो रंगित रिवर है ये तीस्ता नदी की ट्रिब्यूटरी है। निम्नलिखित में से किसने हैदराबाद और शिकागो के बीच पहली नॉन स्टॉप सेवाएं शुरू की हैं? तो फ्रेंड्स ये नॉन स्टॉप सेवा शुरू की है एयर इंडिया ने। निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी रूप से दुनिया की पहली सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल बुलेट प्रूफ जैकेट जिसका नाम शक्ति है, इसको डेवलप किया है? तो फ्रेंड्स ये किया है अनूप मिश्रा। निम्नलिखित में से किसने इमारतों के अंदर आतंकवादियों पर नजर रखने के लिए स्वदेशी रूप से एक माइक्रोप्टर विकसित किया है? तो फ्रेंड्स ये माइक्रोप्टर विकसित किया है लेफ्टिनेंट जनरल जी वाई के रेड्डी ने। तो माइक्रोप्टर मतलब एक ड्रोन टाइप का आप समझ सकते हैं जो कि काफ़ी छोटा होता है।
कोविड 19 के विरोध के बाद किस देश के प्रधानमंत्री खुरलसुख उखना ने इस्तीफा दे दिया है? तो फ्रेंड्स ये दिया है मंगोलिया के प्रधानमंत्री ने। इनका नाम है खुर खुरलसुख उखना। मंगोलिया के बारे में आपको ये भी जानना चाहिए कि यहाँ की कैपिटल है उलन बटोर और यहाँ की करेंसी है टोगरोक और यहाँ का लेजिस्लेटर कहलाता है state great Khural, state great Khural. साथ ही गोबी डिजर्ट, ये चाइना और मंगोलिया में ये पूरा विस्तार हुआ है गोबी डिजर्ट। तो ये भी एग्जाम में आपके पूछा जाता है कि गोबी डिजर्ट कहाँ पर लोकेटेड है। निम्नलिखित में से कौन 10वीं राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी जीता? तो फ्रेंड्स ये जीता है आईटीबीपी और इसका वेन्यू रहा है गुलमर्ग इन जम्मू एंड कश्मीर। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन ने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो इन्होंने नियुक्त किया है जेक सुलिवन को। किस बैंक ने फोरेक्स पार्टनर्स के लिए Insta FX mobile app launch किया है? तो friends Insta FX mobile app launch किया है आईसीआईसीआई बैंक ने। तो देखिए आईसीआईसीआई बैंक ने जो ये फोरेक्स ये लॉन्च किया है आपका इंस्टा एफएक्स, तो इसके द्वारा क्या होगा कि जो ऑथोराइज्ड मनी चेंजर्स होते हैं तो वे नए कस्टमर्स का केवाईसी वेरिफिकेशन खुद से कर सकते हैं डिजिटली। पहले इस वेरिफिकेशन में 2-3 दिन लग जाते थे, तो अब ये वेरिफिकेशन तुरंत हो सकता है। साथ ही अगर हम आईसीआईसीआई बैंक से जुड़े हाल ही के Current Affairs देखें तो आईसीआईसीआई बैंक ने हाल ही में नियो, जो कि एक फिनटेक कंपनी है, इसके साथ टाई अप करके प्रीपेड कार्ड भी लॉन्च किया है एमएसएमईज के लिए। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने इनफाइनाइट इंडिया इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने आई मोबाइल पे इसको भी लॉन्च किया है और आईसीआईसीआई बैंक ने नेपाल में अपना रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस भी हाल ही में खोला है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने कार्डलेस ईएमआई इसको भी इंट्रोड्यूस किया है। साथ ही इस बैंक ने माइन इस प्लेटफॉर्म को भी लॉन्च किया है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने होम उत्सव, जो कि एक वर्चुअल प्रॉपर्टी एग्जीबिशन है, इसको भी लॉन्च किया था। और आईसीआईसीआई बैंक ने आई स्टार्टअप 2.0 जो कि एक प्रोग्राम है स्टार्टअप से जुड़ा हुआ, इसको भी लॉन्च किया है। तो ये सभी हमने अपने प्रीवियस सेशंस में कवर किए हुए हैं, यहाँ पर आपके रिवीजन पर्पस के लिए बताए गए हैं। डिटेल के लिए आप इनको खुद से सर्च करके देख सकते हैं। युवाओं को स्वरोजगार के अवसरों का पता लगाने के लिए किस राज्य ने उद्यम सारथी ऐप लॉन्च किया है? तो ये ऐप लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश ने। यहाँ के सीएम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ की गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, जो कि मध्य प्रदेश की भी गवर्नर है, और यहाँ की कैपिटल है लखनऊ। उत्तर प्रदेश से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो यहाँ पर एक जेवर एयरपोर्ट भी डेवलप हो रहा है, तो इसे यूपी गवर्नमेंट और ज्यूरिक फर्म जो है ये दोनों मिलकर इसको डेवलप कर रही हैं। साथ ही कार्स एंड बाइक्स पर अगर कोई कास्ट आइडेंटिटी स्टिकर्स लगाता है तो उसके खिलाफ जुर्माना लगाया जाएगा, क्योंकि यह बैन कर दिया गया है उत्तर प्रदेश में। साथ ही सिख गुरुओं का जो इतिहास है इसको अब योगी गवर्नमेंट अपने स्कूल सिलेबस में इंक्लूड करेगी। साथ ही योगी गवर्नमेंट ने जो लैंड डिस्प्यूट्स होते हैं उनके निपटावे उनके उनको निपटाने के लिए वरासत स्कीम को लॉन्च किया है। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ की कीथम लेक, जिसे सूर सरोवर भी बोलते हैं, ये आगरा के पास है, इसको रामसर साइट का दर्जा मिला है। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट से हर घर नल योजना इसको लॉन्च किया है। साथ ही यूपी सीएम ने हाल ही में यू राइस पोर्टल को लॉन्च किया है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने एक मिशन शक्ति कैंपेन भी चलाया है जो कि वुमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम है। साथ ही उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने 36,402 करोड़ की लागत से बनने वाले गंगा एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट को भी मंजूरी दे दी है। साथ ही उत्तर प्रदेश सीएम ने हाल ही में बाल श्रमिक विद्या योजना इसको भी अनाउंस किया है। साथ ही उत्तर प्रदेश जो है कि नोएडा शहर में भारत की बिगेस्ट फिल्म सिटी ये भी बनने जा रही है। साथ ही उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने एक मेरा कोविड केंद्र इस ऐप को लॉन्च किया है ताकि अगर किसी को अपना कोविड नाइन्टीन का टेस्ट कराना हो तो वो अपने आसपास की जहां पर भी लैब हो उसको देख सकता है कि मेरे आसपास कौन सी लैब है जहां पर मैं टेस्ट करा सकता हूं। साथ ही उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने हाथ धोना रोके कोरोना इस कैंपेन को भी लॉन्च किया है। साथ ही उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने स्टार्टअप फंड भी एक लॉन्च किया है। साथ ही यहाँ पर एनआरआई यूनिफाइड पोर्टल भी लॉन्च किया गया है। साथ ही इंडिया का पहला blockchain enabled rooftop solar trading platform भी उत्तर प्रदेश में लॉन्च किया गया है। और उत्तर प्रदेश का जो कुशीनगर एयरपोर्ट है इसको हाल ही में इंटरनेशनल स्टेटस प्रदान किया गया है, अंतर्राष्ट्रीय दर्जा। साथ ही उत्तर प्रदेश के सीएम ने आरोग्य मेले को भी उद्घाटन किया है। साथ ही किसान कल्याण मिशन ये भी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा शुरू किया गया है। साथ ही इंडिया का पहला वुमेन्स टीम जो कि डिजास्टर कॉम्बैट कर सके, जो कि डिजास्टर के टाइम पर आ, अपना हाथ बटा सके, तो ऐसी फर्स्ट विमेन टीम ये भी उत्तर प्रदेश में लॉन्च की गई है। तो ये है उत्तर प्रदेश के गढ़ मुक्तेश्वर एक जगह है, टाउन है, तो यहाँ पर इन्होंने ऑपरेशन अपना शुरू किया है। साथ ही सीएम योगी आदित्यनाथ ने हाल ही में झांसी में स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल को भी लॉन्च किया है। तो ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके उत्तर प्रदेश का अगर आपने एग्जाम भरा है वहाँ से भी और नेशनल लेवल पर भी काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय बालिका दिवस पर किस राज्य ने पंख अभियान शुरू किया है? तो पंख अभियान शुरू किया है मध्य प्रदेश ने। तो इस अभियान का मकसद है कि बालिकाओं को सुरक्षित रखना और उनका विकास करना।
और नेशनल गर्ल चाइल्ड डे मनाया कब जाता है? राष्ट्रीय बालिका दिवस ये 24 जनवरी को मनाया जाता है। मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ के सीएम है शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और कैपिटल है भोपाल। अगर हम साइज देखें तो मध्य प्रदेश भारत का दूसरा लार्जेस्ट स्टेट है। और बैंक नोट प्रेस ये मध्य प्रदेश के देवास में है। न्यूज़ प्रिंट फैक्ट्री ये नेपानगर में है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि नेपानगर किस चीज़ के लिए फेमस है, तो आंसर होगा न्यूज़ प्रिंट फैक्ट्री के लिए। Bhagoria tribal festival, Tansen music festival जो ही ग्वालियर में मनाया जाता है। कालिदास समारोह जो उज्जैन में मनाया जाता है। Narmada festival, Kanha national park, Kuno national park, Bandhavgarh national park, Dhuandhar fall, Maheshwar, Omkareshwar, Ujjain, Chitrakoot और अमरकंटक, ये सभी मध्य प्रदेश में है। साथ ही Khajuraho temples, Udayagiri caves, Bhimbetka rock shelters and Pachmarhi hill station, ये सभी मध्य प्रदेश में है और आपके स्टैटिक जी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश से जुड़े Current Affairs की बात करें तो यहाँ के सीएम ने हाल ही में एक जिला एक शिल्प इस कैंपेन को लॉन्च किया है। साथ ही मध्य प्रदेश सीएम ने टॉप पेरेंट ऐप इसको भी लॉन्च किया है स्टूडेंट्स के लिए। मध्य प्रदेश कैबिनेट ने हाल ही में धर्म स्वतंत्र रिलीजियस फ्रीडम बिल 2020 को भी अप्रूव किया है। साथ ही मध्य प्रदेश ने एक मास्क अनेक जिंदगी कैंपेन भी लॉन्च किया है। साथ ही मध्य प्रदेश ने रोजगार सेतु स्कीम को लॉन्च किया है स्किल्ड वर्कर्स के लिए। और फ्रेंड्स अभी हाल ही में लेपर्ड सेंसस के आंकड़े जारी किए गए हैं, 2018 की रिपोर्ट अभी जारी की गई है। तो इसमें भारत में टोटल 12,852 लेपर्ड हैं और सबसे ज़्यादा अगर स्टेट में बात करें तो मध्य प्रदेश में है 3,421 लेपर्ड और 2014 के मुकाबले 60% बढ़ोतरी हुई है लेपर्ड में। साथ ही मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने गंदगी भारत छोड़ो कैंपेन भी लॉन्च किया है। और फ्रेंड्स मध्य, मध्य प्रदेश में बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व जो है तो ये पहला टाइगर रिजर्व बना है जहाँ पर hot air balloon safari launch की गई है। ये सभी टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में है, कान्हा, पेंच, पन्ना, बांधवगढ़, सतपुड़ा और संजय टाइगर रिजर्व। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि मध्य प्रदेश ने हाल ही में लॉन्च पैड स्कीम को भी लॉन्च किया है। साथ ही फ्रेंड्स मध्य प्रदेश पहला स्टेट बन गया है जो कि फार्मर्स को पावर सब्सिडी देगा थ्रू डीबीटी यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के थ्रू पावर सब्सिडी देगा। प्रतिष्ठित अमेरिकी talk show host Larry King का हाल ही में निधन हो गया। उनका दिलचस्प शो लैरी किंग लाइव किस टेलीविजन समाचार नेटवर्क पर प्रसारित होता था? तो फ्रेंड्स ये प्रसारित होता था CNN पर। तो फ्रेंड्स काफ़ी फेमस हस्ती रहे हैं और ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, इनको आप यहाँ पर हल्के में मत लेना इस क्वेश्चन को। नरेंद्र लूथर जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे प्रसिद्ध क्या थे? तो फ्रेंड्स ये प्रसिद्ध पोइट भी थे, हिस्टोरियन थे और ब्यूरोक्रेट थे। हिस्टोरियन की बात करें तो उन्होंने हैदराबाद के हिस्ट्री और कल्चर के बारे में काफ़ी कुछ लिखा है और इनकी एक बुक है Mohammad Quli Qutb Shah the founder of Hyderabad, ये काफ़ी इनकी फेमस वर्क रहा है इनका।
निम्नलिखित में से किसे पद्म विभूषण 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए शिंजो आबे। तो शिंजो आबे जो हैं ये जापान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं और इन्हें इस साल पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। पद्म अवार्ड्स उन्नीस सौ चौवन में इनका गठन किया गया था। भारत रत्न का गठन भी उन्नीस सौ चौवन में किया गया था और ये तीन कैटेगरीज में दिए जाते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री। तो पद्म अवार्ड्स जो हैं ये नागरिक सम्मान है और ये अवार्ड्स किसे दिए जाएं ये पद्म अवार्ड्स कमेटी डिसाइड करती है। कोई भी इसमें नॉमिनेशन कर सकता है, आप सेल्फ नॉमिनेशन भी इसमें कर सकते हैं और हर साल रिपब्लिक डे पर ये अवार्ड्स दिए जाते हैं और इनको अनाउंस करती है यूनियन होम मिनिस्ट्री। साथ ही इस साल सात पद्म विभूषण मिले हैं, नौ पद्म भूषण और एक सौ दो पद्मश्री आवंटित किए गए हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए तो ये सभी हैं पद्म विभूषण, सात लोगों को मिले हैं जिनमें शिंजो आबे आप देख रहे होंगे। दूसरे नंबर पर है एस पी बाला सुब्रमण्यम। तो वैसे तो ये अवार्ड जो हैं ये मरणोपरांत नहीं दिए जाते जनरली पोस्ट्यूमसली, पर अब सरकार जो है इनको देने लगी है पोस्ट्यूमसली भी। तो एस पी बाला सुब्रमण्यम जो कि तमिलनाडु से हैं, इन इनका हाल ही में निधन हो गया था, तो इनको भी पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। इसी तरह नरेंद्र सिंह कपानी भी हैं, इनको भी पद्म विभूषण दिया गया है। किस राज्य मंत्रिमंडल ने राज्य लोकायुक्त संशोधन विधेयक को मंजूरी दे दी है जिसके तहत सेवानिवृत्त उच्च न्यायालय के न्यायाधीश भी लोकायुक्त के पद के लिए योग्य बन सकते हैं? तो ये मंजूरी दी है गोवा कैबिनेट ने। तो देखिए अब तक क्या होता है, पहले ये देख लेते हैं कि गोवा के सीएम है प्रमोद सावंत और यहाँ के गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी और यहाँ की कैपिटल है पणजी। देखिए अगर हम लॉ की बात करें, लोकायुक्त के जो कानून है उसकी अगर बात करें तो केवल लोकायुक्त वही बन सकता है, या तो वो रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज हो या फिर retired chief justice of high court हो। लेकिन अब यहाँ पर जो इन्होंने विधेयक को मंजूरी दी है तो इसके तहत अब जो उच्च न्यायालय के जो जज हैं वो भी अब इसमें लोकायुक्त बन सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसा जरूरी नहीं कि चीफ जस्टिस रहे हों हाई कोर्ट के, तो अब जो हाई कोर्ट के जज हैं वो भी इसमें बन सकते हैं, लोकायुक्त बन सकते हैं। भारत के सबसे लंबे सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन किस राज्य में हुआ है? तो इसका उद्घाटन हुआ है मेघालय में और इस ब्रिज का नाम है वाहरियू ब्रिज। तो आर्च मतलब होता है जो ये आप शेप देख रहे हैं, कर्व शेप, इसको बोलते हैं आर्च। साथ ही मेघालय की अगर बात करें तो यहाँ के सीएम है कॉनराड के संगमा और यहाँ के गवर्नर है सत्यपाल मलिक और यहाँ की कैपिटल है शिलोंग। शिलोंग को स्कॉटलैंड ऑफ द ईस्ट भी बोलते हैं। ये जो फैक्ट है ये कई बार एसएससी और रेलवेज में पूछा गया है कि किस सिटी को स्कॉटलैंड ऑफ द ईस्ट बोला जाता है, तो आंसर होगा शिलोंग। साथ ही मेघालय ने पिछले साल ही मतलब दो हज़ार बीस में पिगरी मिशन भी लॉन्च किया है, तो ये भी पूछा जा सकता है आपसे।
भारत और किस देश ने पनडुब्बी बचाव सहायता यानी सबमरीन रेस्क्यू सपोर्ट पर एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं भारत ने सिंगापुर के साथ। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि हाल ही में सिम्बेक्स 20, ये इसका ट्वेंटी सेवन्थ एडिशन हुआ है। तो ये जो भारत की एक्सरसाइज है ये सिंगापुर और इंडिया के बीच में नवल एक्सरसाइज है और ये हुई है अंडमान सी में सिम्बेक्स। साथ ही इसी तरह की एक एक्सरसाइज हुई है सिटमैक्स 2020, तो ये भी नवल एक्सरसाइज हुई है इंडिया, सिंगापुर और थाईलैंड के बीच में अंडमान सी में। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा महिलाओं के लिए विवाह की उम्र बढ़ाने के अपने प्रस्ताव पर अमल करने के लिए 2020 में गठित एक टास्क फोर्स ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की है। तो इस टास्क फोर्स का नेतृत्व किसने किया? तो फ्रेंड्स इसका नेतृत्व किया है जया जेटली ने और वी के पॉल जो कि नीति आयोग के मेंबर हैं। तो इन दोनों ने इस टास्क फोर्स का नेतृत्व किया है। तो इनकी अगर न्यूज़पेपर अगर हम न्यूज़पेपर की बात करें, वैसे इनकी रिपोर्ट अभी साझा नहीं की गई है, तो इन्होंने ऐसा रिकमेंड किया है कि जो मैरिज एज है लड़कियों की वो 18 से बढ़ाकर 21 कर दी जाए। Power grid corporation of India limited PGCIL ने किस राज्य के साथ दूरसंचार कनेक्टिविटी में सुधार करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश के साथ। हिमाचल प्रदेश के सीएम है जयराम ठाकुर, जिनकी आप इमेज देख पा रहे होंगे, और यहाँ के गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय और यहाँ की कैपिटल है शिमला। साथ ही अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क और पिन वैली नेशनल पार्क ये हिमाचल प्रदेश में है। साथ ही यहाँ का स्टेट एनिमल है स्नो लेपर्ड। हिमाचल से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट हाईवे टनल हाल ही में हिमाचल प्रदेश में इनॉग्रेट की गई है, अटल टनल इसका नाम है। साथ ही हिमाचल प्रदेश सीएम ने हाल ही में अटल बिहारी वाजपेयी जी का 18 फीट स्टैचू हाल ही में अनवील किया है, यानी कि उसको, उसका, उसको लॉन्च किया है। साथ ही हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने हाल ही में एक निगाह इस तरह का प्रोग्राम भी चलाया था ताकि लोगों को कोविड नाइन्टीन के प्रति जागरूक किया जा सके। साथ ही हिमाचल प्रदेश ने पंचवटी योजना भी शुरू की है और हिमाचल प्रदेश ने हिम सुरक्षा अभियान को भी शुरू किया है। साथ ही फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश के सीएम ठाकुर ने हाल ही में हिमाचल प्रदेश का पहला ऑनलाइन यूथ रेडियो स्टेशन भी लॉन्च किया है। तो ये सभी हमने अपने प्रीवियस सेशंस में कवर किए हुए हैं, यहाँ पर आपके रिवीजन पर्पज़ के लिए बताए गए हैं। बच्चों के अनुकूल यानी a children friendly police station किस राज्य में शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है उत्तराखंड में। और ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये है उत्तराखंड के सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत और यहाँ की गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। और यहाँ पर दो कैपिटल्स हैं, देहरादून जो कि विंटर कैपिटल है और गैरसैंण जो कि समर कैपिटल है। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में हाल ही में 19 साल की एक लड़की है, उनको एक दिन का चीफ मिनिस्टर बनाया गया है। इनका नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ये हमने अपने सेशन में कवर किया है अभी। साथ ही आसन कंजर्वेशन रिजर्व ये उत्तराखंड की फर्स्ट रामसर साइट बनी है हाल ही में। साथ ही उत्तराखंड गवर्नमेंट ने जो ये मनरेगा है इसमें वर्किंग डेज को बढ़ाकर 100 से बढ़ाकर 150 कर दिया है।
साथ ही फ्रेंड्स, यूनियन मिनिस्टर जो हैं हमारे हर्षवर्धन, जिनके पास हेल्थ मिनिस्ट्री है, इन्होंने हाल ही में वेदर रेडार्स इन इसको लॉन्च किया है उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में। तो इनके पास अर्थ साइंस मिनिस्ट्री भी है, तो उससे रिलेटेड ये Current Affairs हैं। तो याद रखना उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में इन्होंने लॉन्च किया है। और इसका आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि जो एक दिन की जो चीफ मिनिस्टर बनी है इनका नाम क्या है। साथ ही friend justice R S Chauhan, इन्होंने उत्तराखंड हाई कोर्ट के रूप में हाल ही में शपथ ली है चीफ जस्टिस के रूप में। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? तो फ्रेंड्स तीन ऑप्शंस हैं और फोर्थ है आपके पास ऑल ऑफ the above. तो इनमें जो है तीनों ही ऑप्शन सही हैं शुरू के। महावीर चक्र मिला है कर्नल संतोष बाबू को, कीर्ति चक्र मिला है सूबेदार संजीव कुमार को और शौर्य चक्र मिला है मेजर अनुज सूद को। राजमार्ग परिवहन के विकास के लिए शिक्षण और प्रशिक्षण पर ध्यान केंद्रित करने के लिए सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के साथ किस आईआईटी ने भागीदारी की है? तो फ्रेंड्स ये की है आईआईटी रुड़की ने। देखिए कुछ इस तरह के क्वेश्चन होते हैं जिसमें एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं होती, केवल आप यहाँ से ये देखिए कि आईआईटी रुड़की ने किया है और इसी तरह से एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो जहाँ पर आपको एक्सप्लेनेशन की जरूरत होती है वहाँ पर आपको बताया भी जाता है। सावधि जमा सेवा यानी फिक्स्ड डिपॉजिट सर्विस के लिए किस बैंक ने सूर्योदय लघु वित्त बैंक के साथ साझेदारी की है? यानी सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ साझेदारी की है। तो ये किया है पेमेंट, पेटीएम पेमेंट्स बैंक ने। राष्ट्रीय कौशल विकास निगम NSDC national skill development corporation ने भारत में डिजिटल कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए किस विश्वविद्यालय के साथ भागीदारी की है? तो ये की है कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी के साथ, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में है। हाल ही में एयरटेल पेमेंट बैंक ने एयरटेल सेफ पे नामक डिजिटल भुगतान के लिए एक सुरक्षित प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। एयरटेल पेमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली। भारतीय रिजर्व बैंक ने धोखाधड़ी की रिपोर्ट करने में देरी के लिए स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक पर कितना जुर्माना लगाया है? तो ये लगाया है फ्रेंड्स दो करोड़ रुपए का। तो इन्होंने जो है जो फ्रॉड प्रैक्टिसेस होते हैं उसको रिपोर्ट करने में थोड़ा देर लगाया है आरबीआई को, तो इसलिए आरबीआई ने इन पर दो करोड़ का जुर्माना लगाया है। प्रवासी कामगारों के लिए निम्नलिखित में से किसने श्रम शक्ति पोर्टल को लॉन्च किया है? तो ये किया है फ्रेंड्स अर्जुन मुंडा। अर्जुन मुंडा अर्जुन मुंडा जो है ये union minister of tribal affairs हैं। साथ ही फ्रेंड्स आपको ये भी जानना चाहिए कि ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री जो है इसको इस साल भी स्कॉच चैलेंजर अवार्ड मिला है ई गवर्नेंस के लिए। भारत अफ्रीका व्यापार परिषद यानी इंडिया अफ्रीका ट्रेड काउंसिल, ये किस शहर में इसका उद्घाटन हुआ है? तो इसका उद्घाटन हुआ है चेन्नई में, इन तमिलनाडु।
किस राज्य ने अवलोकना सॉफ्टवेयर लॉन्च किया? तो ये सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है कर्नाटक ने। कर्नाटक के सीएम है बी एस येदियुरप्पा और यहाँ के गवर्नर है वाजूभाई वाला और यहाँ की कैपिटल है बेंगलुरु। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि यहाँ पर तीन डिप्टी सीएम है, सी एन अश्वनाथ नारायण, गोविंद काजरोल और करजोल और लक्ष्मण सवादी। तो ये जो इन्होंने सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है इसके तहत जो गवर्नमेंट है, तो जो विभिन्न डिपार्टमेंट्स हैं यहाँ पर उन्होंने क्या एक्सपेंडिचर किया है और किस अमाउंट को उन्होंने सैंक्शन किया है, तो इस सब पर नज़र रख सकती है, इस सब डेटा को वो हासिल कर सकती है। Manohar Parrikar off the record नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो friends, Manohar Parrikar off the record नामक पुस्तक के लेखक हैं वमन सुभा प्रभु। साथ ही इस पुस्तक को रिलीज किया है गोवा के सीएम प्रमोद सावंत ने। और साथ में आप सभी Current Affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.